मुख्यमंत्री के वाहनों का काफिला प्रवास करते समय सुरक्षा के दृष्टी कोन से यातायात अवरुद्ध की जाती है हाला कि इससे बेवजर ट्राफिक जाम होता है और वाहन चालकों को परिशानी होती है इसलिए मुख्यमंत्री एकनाच शिंदे ने निर्देश दिया है कि मुख्यमंत्री के काफिले को विशेश प्रोटोकॉल की जरूरत नहीं है उन्होंने इस मामले पर पुलीस महानिदेशक रजनी सेट और पुलीस आयुत विवेग फलसालकर से चर्चा की और इस विशेश पर निर्देश जारी किये उन्होंने मुख्यमंत्री के प्रवास मार पर पुलीस का बंदोबस्त कम करके कही भी गाडिया अडाई ना जाए यसुनिश्चित करने के भी निर्देश दिये ये आम आदमी की सरकार है और वियाईपी से आम आदमी की प्राथमिकता है मुख्यमंत्री शिंदे ने समझाया मुख्यमंत्री के तौर पर मुझे लागातार यातरा करनी पड़ती है प्रवास में कोई व्यवधान ना आए इसलिए यातयात रोक ली जाती है इसलिए काफी जाम लग गया पिशले 3-4 दिनों के दोरान मुख्यमंत्री ने देखा है कि पुलीस बल पर कार्यभार बढ़ रहा है क्योंकि उनके लिए अधिक पुलीस तैनात की जारी है इसलिए लोगों को मुसीबतों का सामना करना पड़ता है जरूरी काम से बाहर जाने वाले लोग फस जाते है अगर एम्बुलेंस फस जाती है तो मरीज की जान को खत्रा हो सकता है इसलिए मुख्यमंत्री का पड़ समालने के बाद मुख्यमंत्री शिंदे की भूमिका है कि अपनी यात्रा के लिए बेवजा अन्यवा हंचालक परिशान ना हो